हे दोस्तो वेलकम तो दिस चैनल मैं हू राहूल और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे इनहरिटेंस के बारे में तो यह एक सॉफ्ट्रेर इंजिनिरिंग का सीरी चल रहे तो अगर आपको सारे वीडियो देखना है तो आई बटन को चैक आउट कर सकते हैं तो चलिए देख लिया जाए तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे वर्ट इस इनहरिटेंस एंड इसके कुछ टाइप्स के बारे में भी जानेंगे अब यह जो इनहरिटेंस है यह अब्जेक्ट उरिंटेट लैंगविज यानि कि उपका एक वन अब दा इंपोर्टेंट फीचर है यानि कि इनहरिटेंस का यूज करके कोई ये क्लास दूसरे क्लास का जो एक्टिबूट या तो मेथोड वगड़ा होते हैं उनको इसली एक्सेस या तो यूज कर सकता है यानि कि जो एक्जिस्टिंग क्लास बगड़ा है जो अल्रेटी बने हुए है किसी एक पोग्राम के अंदर तो उसी क्लास के अंदर का कोड हम फिर से रियूज कर सकते हैं इनहरिटेंस का यूज करके अब यहाँ पर इनहरिटेंस के अंदर मेंली हमको दो तरहिका क्लासेस दिखने को मिलता है तो यहाँ पर जो ओरजिनल क्लास होता है उसको हम कहते हैं सूपर क्लास और जो एक्स्टेंडिंग क्लास होता है या तो एक्स्टेंडेट क्लास होता है उसको कहा जाता है सब क्लास अब अगर एक example को देखे तो यहाँ पर अगर एक card नाम का class है जो की है एक super class और इसके under में बहुत सारे subclasses available है जो की inherit कर रहे हैं अपने super class को यानि की car class को तो यहाँ पर जो subclasses है वो है SUV, sedan, sports car, roadster अब यह सारे जो subclasses है इसके अंदर हमको कुछ common attributes तो same देखने को मिलते हैं जैसे suppose number of wheels जो engine हो गया इसके अलाबा कुछ common feature जो की एक car के अंदर हमको देखने को मिलते है वो हम inherit करेंगे car class से जो की हर एक subclass में हमको देखने को मिलता है तो इसको हर एक subclass के लिए individual लिखने से अच्छा है हम एक super class बना ले और उसी का जो feature है वो सारे classes में inherit कर ले तो कुछ इस तरह से inheritance को हम program के अंदर use करते हैं अब यहाँ पर inheritance का हमको कुछ types देखने को मिलते हैं अब यह जो types है यह लगबख हर एक programming language में हमको देखने को मिलता है object-oriented languages में तो यहाँ पर जो first type है inheritance का वो है single inheritance इन single inheritance one class can have only one super class यानि कि single inheritance के अंदर एक super class होगा और एक sub class जैसे कि आपको एक diagram में दिख़रा होगा यहाँ पर देखिए यह super class है और B है जो वो sub class है अब जो second type है वो है multiple inheritance इन multiple inheritance one class can have more than one super classes यानि कि यहाँ पर एक sub class होता है और more than one super class के द्वारा वो inherit किया जाता है जैसे कि आपको diagram में दिख़रा हुआ A और B super class है और C जो है वो एक sub class है जो कि inherited हुआ है A और B के द्वारा for example A class और B class में हमको कुछ ऐसा feature दिखने मिलता है जो कि common है C class के लिए अब जो third type है वो है multi level inheritance in this type of inheritance a sub class is created from another sub class तो यहाँ पर हमको बहुत सारे levels दिखने मिलता है inheritance का जैसे suppose कोई अगर sub class है वो फिर से एक sub class के दौरा inherited होगा तो यहाँ पर जो diagram है right side में यहाँ पर देखिए आपको तीन classes दिखने को मिल रहे है जो A है वही एक super class है और A extend किया है B class को अब यहाँ पर B हो गया एक sub class जो की extended है A के दौरा अब B class भी extended किया गया है C class के दौरा तो यहाँ पर C हो गया एक sub class तो कुछ इस तरह से multi level inheritance हमको देखने को मिलता है बहुत सारे levels के फॉर्म में अब जो fourth type है वो है hierarchical inheritance इन hierarchical inheritance one class is inherited by many classes तो यहाँ पर जो hierarchical inheritance होता है यहाँ पर mainly एक super class होता है और वो inherit किया जाता है बहुत सारे sub class के द्वारा जैसे के आपको diagram में दिख रहा होगा जो A super class है वो inherited हुआ है B C और D यह तीनों sub class के द्वारा यानि कि A class में हमको कुछ ऐसे features दिखने को मिलता है जो कि B C और D इन तीनों class के अंदर common है तो इसलिए A class जो है वो तीनों classes के द्वार inherited हुआ है अब जो 5th type है वो है hybrid inheritance hybrid inheritance is a combination of single and multiple inheritance यह बहुत सारे single और multiple inheritance को combine करके create किया जाता है तो यहाँ पर देखिए आपको एक diagram दिख रहा होगा जो पर आपको 4 classes दिख रहे होंगे अब यहाँ पर main जो super class है वो है A, यह class जो है वो B और C के द्वारा inherited हुआ है तो यहाँ यहाँ वो है B और C हो गया sub class is whole classes आपको और B सी के ऑंदर कूछ ऐसे common features देखनेकों मिलता है जो कि A class के अंदर है तो इसलिए यह inherited हुआ है अब यह यहाँ पर देखिए B और C के अंदर कुछ ऐसा feature है जो कि D के अंदर combination उसका देखने को मिलता है तो इसलिए C class दोनों inherited हू कोई यूज किया जाता है maximum time तो फिलाल कि इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो में हमने इन हेटेंस के बारे में जाना तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करना मत भूले चैनल को सब्सक्राइब करें जैसे और भी इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए थैंक्यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए हम फिल मिलेंगे ये अपने अगले वीडियो में है